नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका हमारे चैनल लर्न एंड ग्रो में आज हम बात करेंगे फ्लैट कोलर वेरिंग के युनिफॉर्म वियर के केस की पहले हमने बात की थी जो हम देख लेते हैं पहले के बात की थी युनिफॉर्म प्रेशर के केस के बात की थी आज uniform wear के case की बात करेंगे इसके अंदर हम ये figure हमने समझी थी कि ये single color है ये multi color है तो इस तरह से ये अलग-अलग हमने बनाए थे और इसका uniform pressure का case हमने निकाला था तो इसके बाद हम ये जो figures हैं ये आप पिछली वीडियो में देख लीजेगा ये हमने समझी थी ये इसका top view है या bottom view आप बोल लीजिए कि ये bottom view है जब आप इससे देखते हैं तो इस तरह से आप इसको बना रहे हैं तो यहाँ पे आप इसको देखेंगे तो यहाँ पे या top view बोल लीजिए जो निचे वाला जो अपने विव मनाया है कि जो आप उपर से देखेंगे या नीचे से देखेंगे अगर फर्स्ट ये ये वीर्प करना चाहते हैं तो अप और यह चाहिए bottom ले लीजिए तो according to angle आप ले लीजिएगा तो यह view हमने बनाये थे और यह हमने निकाला था तो अब इसके अंदर देखे flat collar जो bearing है इसके अंदर हमें निकालना है uniform wear का case अब uniform wear के case के लिए अब जो हमने flat pivot bearing के अंदर पड़ा था कि uniform wear के लिए जो हमारा del w होता है यानि कि जो load होता है ring के ऊपर जो load transmit होता है ring के ऊपर कौन सी ring के ऊपर जो हमने इसके अंदर लेखी थी यह वाली ring के अंदर यह वाली जो ring है elementary ring जो हमने यहां से r radius पे है और thickness dr है इस ring के ऊपर तो del w क्या है हमारा वो होगा हमारा p into जो area है 2 pi r dr है यही था अब यहां uniform wear के case में जो p है वो किसके बराबर होता है c by r के यह भी हम पढ़ चुके हैं जो intensity of pressure है inversely proportional होती है distance के यानि कि center से जितनी दूर जाते रहेंगे यह उतनी ही कम होती रहेगी distance बढ़ता रहेगा तो यह कम होती रहेगी तो p into 2 pi r dr यहां पे p की value आप put कर देंगे यह c by r c by r तो 2 pi r dr यहां r से r cancel तो यह क्या जाएगा 2 pi c dr आ जाएगा यानि कि del w की value जो है load transmitted है on the ring यह आजाएगा आपके पास 2 pi c dr अब load total load अगर आपको निकालना है तो w आप कैसे निकालेंगे इस 2 pi c dr को r2 से r1 limit लेके जैसे हमने पहले किया था यहां प्रेसर के case में limit लेके integrate आप कर देंगे जब आप ईसको integrate करेंगे तो 2 pi c आ जाएगा r यहां dr का r आ जाएगा और r 2 यहां r1 और जब आप इसको solve करेंगे तो यहä क्या जाएगा 2 pi c और यहां पर क्या जाएगा r1 minus r2 यह ही आएगा तो यह इस यहां से निकाल ली तो यहां से आपने C की वाले निकाल ली अब देखिए जो फ्रिक्शनल टोर्क है अंदर रिंग पर यह भी हम जानते हैं वो क्या होती है पिछली बार हमने युनिफॉम वियर के जो force है तो यहाँ पर यह del w है mu into del w होगी और यह r तो है ही तो यह formula आप बना सकते हैं अब यहाँ से mu अब del w की value आप निकाल चुके हैं p 2 pi r dr तो यह जो है value जो है del w की जो है यहाँ पर पूट कर देंगे तो यहाँ पर क्या क्या हैगा del w की sorry यह वाली आप निकाल चुके हैं यह put करेंगे 2 pi c dr तो 2 pi c dr आपने put कर दिया और इसके साथ r है ही तो यह value बन गई आपकी जो frictional torque थी 2 pi mu c r dr यह भी आप इसको लिख सकते हैं इसको दुबारा से 2 pi mu c r dr इस form में लिख लिजिए क्योंकि हम इसको integrate करना है आप total frictional torque निकाल लिजिए total frictional torque कैसे निकलेगी आपको सिर्फ integrate करना है r2 से r1 जो आपने यह value निकाली है 2 pi mu c r dr यह value निकाली है इसको integrate करना है जब आप इसको integrate करेंगे तो 2 pi mu c अब r है r dr है तो इसका क्या बन जाएगा r square y2 और जो limit क्या है वो है r2 से r1 यह limit है तो torque की value क्या जाएगी जब आप इसमें put करेंगे 2 pi mu c r1 और r2 की value आप put कर दीजिए इसमें तो यहाँ पे क्या जाएगा r1 square minus r2 square divide by यहाँ पे क्या जाएगा 2 तो यह जो torque है यह आगई आपकी अब यहाँ से 2 cancel out हो गया और यह value क्या आगी pi mu c r1 square minus r2 square तो यह इस तरह से देखिए आपने जो torque की value यहाँ से total torque की value निकाल ली pi mu c यह pi है pi mu c r1 square minus r2 square इस तरह से torque की value आप निकाल सकते हैं अब यहाँ पे देखिए अगर आप c की value put कर देते हैं इस c की value यह value value put कर देते हैं तो c की value जब यह इसके इंदरा put करेंगे तो यह जो torque की value है यह क्या बन जाती है यह भी आप देखिए pi mu into c की value आपने put कर दी यह है w by 2 pi r1 minus r2 यह बन जाएगे आप यहाँ पे देखिए r1 square minus r2 square है इसको आप क्या लिख सकते हैं r1 minus r2 इसको क्या लिख सकते हैं r1 minus r2 और r1 plus r2 यह ही लिख सकते हैं a square minus b square को a minus b a plus b R1 minus R2 से R1 minus R2 यह cancel हो जाएगा यहाँ पे क्या बचेगा Pi, Mu, W और इसके साथ R1 plus R2 और यहाँ पे निचे क्या है यहाँ पे थट 2 Pi अब यहाँ से Pi, Pi भी cancel out हो गया तो यहाँ पे Pi, Pi cancel out हो गया तो यहाँ पे Half Mu W R1 plus R2 सिर्फ यह आपके पास value बचेगी Half Mu W R1 plus R2 जो की होगी आपके Total Torque की value तो इस तरह से देखिए Flat Color Bearing के लिए Uniform Wear का जो case है वो आसानी से आप solve कर सकते हैं तो Thank You वीडियो देखने के लिए और जादा अपड़ेटिट वीडियो के लिए आप कमारे चैनल Learn and Grow पे हमें सब्सक्राइब कर सकते हैं Thank You